Bharatiya Janata party के UP VijayBoothAbhiyan की शुरुआत करते हुए पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष JPNadda ने कहा कि कांग्रेस और सपा सहित सभी विपक्षी पार्टियों ने एम एस पी पर किसानों को गुमराह करने की बहुत कोशिश की, लेकिन आज किसानों ने एम एस पी पर रिकॉर्ड खरीद हो रही है। साथ ही यह भी कहा कि मुझे विश्वास है कि UP की जनता का भरपूर आशीर्वाद योगी सरकार को मिलेगा। UP VijayBoothAbhiyan की शुभारंभ करने के बाद bjp अध्यक्ष JPNadda ने कहा कि एक समय था जब UP में भगवान श्री राम का नाम लेना भी दूभर हो गया था। भगवान राम के सेवकों पर गोलियां चलाई गई थीं। कांग्रेस ने तो भगवान श्री राम के अस्तित्व को ही मानने से इनकार कर दिया था। आज सपा, बसपा और कांग्रेस सुविधा की राजनीति करने लगे हैं। अपने संबोधन के दौरान केंद्र की मोदी सरकार को किसानों का हितैषी बताते हुए नड्डा ने कहा कि मोदी सरकार ने ही किसानों को देश में कहीं भी मनपसंद मूल्य पर अपनी फसल बेचने की आजादी दी है। किसानों के लिए तीन हजार रुपए मासिक पेंशन की व्यवस्था की है। मोदी सरकार ने ही कृषि इंफ्रास्ट्रक्चर में व्यापक सुधार के लिए एक लाख करोड़ रुपए का पैकेज दिया। उन्होंने कहा कि भारतीय जनता पार्टी के लिए विकास सर्वोपरि है। लक्ष्य है अंत्योदय से गरीबी का उन्मूलन, धर्म है सेवा ही संगठन, भारत फोकस है गांव, गरीब और किसान का विकास, जीरो टॉलरेंस नीति है आतंकवाद और भ्रष्टाचार के खिलाफ। bjp अध्यक्ष JPNadda ने कहा कि आजादी के सत्तर वर्षों में कृषि के विकास और किसानों के कल्याण के लिए जितना काम नहीं हुआ, उससे कहीं अधिक काम पिछले साढ़े सात वर्षों में प्रधानमंत्री जी ने करके दिखाया है। इससे पहले JPNadda ने अपने शुरुआती भाषण में कहा, आज मुझे Booth Vijay Abhiyan में आप सबके साथ शामिल होने का सौभाग्य प्राप्त हुआ है। मैं अपनी ओर से और पार्टी की ओर से आपका धन्यवाद करता हूं। उन्होंने कहा कि मैं विश्व के लोकप्रिय नेता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री आदित्यनाथ का अभिनंदन करता हूं, जिन्होंने उत्तर प्रदेश की महान सांस्कृतिक विरासत और आध्यात्मिक समृद्धि को अक्षुण्ण करते हुए संरक्षण संवर्धन के लिए अथक प्रयास किए हैं।